ये बात करेंगे कि कौन सी सीट पर कौन आगे रह सकता है और कहां पर किसका मुकाबला आमने सामने है और कड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। लोकसभा चुनाव 2024 के पहले चरण की हमने बातचीत की, जहां पर मतदान हो गया है और अब दूसरे फेज की बारी है। जैसे जैसे तारीख नजदीक आ रही है वैसे वैसे ये जो चुनावी माहौल है, मौसम है, उसके सियासी पारे में पारा बहुत तेजी से बढ़ रहा है। सबसे दिलचस्प दिलचस्प जो स्थिति है वो 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने यहां से सभी 25 सीटें जीती थी, वो है राजस्थान की, जहां पर 2014 और 19 में 25 की 25 सीटें जीती थी, लेकिन इस बार स्थिति कुछ अलग है। राजस्थान के एक्सपर्ट्स की माने तो यहां पर राजस्थान में कई सीटों पर कांटे की टक्कर है। दूसरे चरण में यहां की 13 लोकसभा सीटों के ऊपर मतदान है और इसमें बहुत सी सीटें, चार पांच सीटें ऐसी है जो हाई प्रोफाइल है, जहां पर मुकाबला रोमांचक है और कई बड़े नामों की प्रतिष्ठा दांव पर लगी है। ऐसी कुछ सीटों के अंदर सबसे पहली सीट जो बड़ी सीट आती है, जिसका हमने पहले भी जिक्र किया था, वो है बाड़मेर जैसलमेर। इस सीट के ऊपर खुद कैलाश चौधरी जो कि मंत्री थे, उनकी प्रतिष्ठा दांव पर लगी है। लगातार लोग आ रहे हैं। बाड़मेर की लोकसभा चुनाव में राजस्थान की सबसे चर्चित सीटों में से ये चर्चित सीट है और यहां पर धड़कने किसने बढ़ाई है, वो है निर्दलीय शिव विधायक रविंद्र सिंह भाटी। जिस तरीके से उनके सभाओं में भीड़ बढ़ रही है, ये चर्चा का विषय है। यहां बीजेपी से केंद्रीय मंत्री जो थे वो कैलाश चौधरी हैं और कांग्रेस की सीट पर आरएलपी से आए उमेदाराम बेनीवाल। उनकी पकड़ अच्छी है। सिर्फ वो चुनाव में विधायकों के चुनाव में कुछ ही वोटों से हार गए थे, इसलिए माना जा रहा है कि यहां पर बहुत ही नजदीकी मामला है। यही कारण है कि भाजपा ने कैलाश चौधरी पर विश्वास तो जताया, लेकिन वो क्या खरे उतर पाएंगे ये देखने वाला होगा। और इन दोनों को, यानी कि कांग्रेस और भाजपा को जो टक्कर दे रहे हैं वो है रविंद्र सिंह भाटी, जो कि कुछ ही समय पहले आपको बताया कि विधानसभा में जीत कर आए हैं और विधायक बने हैं, और वो भी निर्दलीय तौर पर। तो ऐसे युवा का इनको टक्कर देना बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। यहां पर मैं बता रहा हूं आपको कि बासठ, पिछले बासठ साल से कोई भी निर्दलीय प्रत्याशी यहां से जीत नहीं सका है। इससे पहले उन्नीस सौ सत्तावन में निर्दलीय जो थे रघुनाथ सिंह, वो यहां से जीते थे। यहां पर सबसे जो अहम फैक्टर होता है वो होता है जातिवाद। भाजपा और कांग्रेस दोनों ने जाट प्रत्याशी को टिकट इसीलिए दिया है तो राजपूत समाज से इस बार भाटी निर्दलीय चुनाव में उतर गए हैं, जिससे कि क्या है, समीकरण जो है वो बिगाड़ा जाए और कहीं ना कहीं फायदा रविंद्र सिंह भाटी को मिल जाए।
भाजपा के जो कैलाश चौधरी हैं वो आपको बताएं कि मोदी के नाम से चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन विधानसभा चुनाव में टिकट के बंटवारों को लेकर जाट समाज ने उनका विरोध किया था। इधर दूसरी ओर बात करें तो उमेदाराम बेनीवाल को रालोपा के साथ कांग्रेस के वोट का फायदा मिल सकता है, क्योंकि त्रिकोणीय मुकाबले में उमेदाराम बेनीवाल और रविंद्र सिंह भाटी के बीच दूसरी जाति के वोट लेने की कड़ी टक्कर रहेगी। भाजपा और कांग्रेस में जाट वोटों का बंटवारा होने से चुनाव में मूल ओबीसी और अल्पसंख्यक जो है उनका और एसटी एससी वोटर ही हार जीत का हार जीत की निर्णायक भूमिका में रहेंगे। यह बाड़मेर जैसलमेर की बात थी। अब जो दूसरी बड़ी सीट है राजस्थान की उसकी बात करें तो वो है जोधपुर। जोधपुर राजस्थान की उन वीआईपी सीटों में शामिल है जहां मुकाबला एकतरफा नहीं है बल्कि करीबी सीट है। इस सीट पर बीजेपी की तरफ से केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत चुनाव लड़ रहे हैं और गजेंद्र सिंह शेखावत यहां से 2014 और 2019 में जीत दर्ज कर चुके हैं, लेकिन उनसे अब जनता बहुत नाराज है। पिछली बार जो है उन्होंने पूर्व सीएम यानी कि अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत को यहां से चुनाव हराया था। इस बार कांग्रेस ने यहां से करण सिंह उचियारा को टिकट दिया है। बताया जा रहा है कि उनके क्षेत्र में अच्छी पकड़ है और जयपुर शहर की विधानसभा में गजेंद्र सिंह शेखावत का मजबूत आधार है। वहीं करण सिंह उचियारा का ग्रामीण क्षेत्र की विधानसभाओं में मजबूत पकड़ है। दोनों ही प्रत्याशी जो हैं वो मजबूत हैं, एक दूसरे के ऊपर बयानबाजी लगातार उनकी जारी है, जिससे कि चुनावी माहौल गर्मा गया है। आपको बताया कि उचियारा ने शेखावत को मीठी मौसी भी कहा है। संजीवनी घोटाले को लेकर, क्रूजर में घूमने को लेकर, पैराशूट प्रत्याशी बताकर 10 साल जीरो काम जैसे कई आरोप उनके ऊपर लगा दिए हैं। वहीं शेखावत ने उचियारा पर शहजादे के घर का जाना पड़ेगा, चांद पर सोने की सीढ़ी लगाने के लिए सोना, राहुल गांधी के आलू की मशीन लाने जैसे कई तंज उनके ऊपर कसे हैं। लेकिन फिलहाल देखना होगा कि यहां की सीट का परिणाम दूसरे चरण के बाद में क्या होता है। तीसरी बड़ी सीट है कोटा सीट। इस बार ये खास है। यहां से लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को बीजेपी ने लगातार तीसरी बार अपना उम्मीदवार बनाया है। ओम बिरला ने पिछले दो चुनाव यानी कि 2014 और 19 में अच्छे मार्जिन के साथ यहां से जीत दर्ज की है। लेकिन इस बार जीत इतनी आसान नहीं मानी जा रही है, क्योंकि यहां ओम बिरला के खिलाफ प्रहलाद गुंजल ताल ठोक रहे हैं। प्रहलाद गुंजल चुनाव से पहले बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में आए थे और कहीं ना कहीं पुराने जमाने में ये प्रहलाद गुंजल जो है वो ओम बिरला के नजदीकी भी रहे हैं। अगली सीट जो बड़ी सीट है वो है चित्तौड़गढ़। यहां पर सबकी नजर टिकी हुई है इस बार चित्तौड़गढ़ पर और मुकाबला काफी कड़े टक्कर होगा। एक तरफ जहां पर बीजेपी के अध्यक्ष सीपी जोशी चुनाव मैदान में है तो दूसरी तरफ कांग्रेस कांग्रेस से अंजना उदयलाल और बहुजन समाज पार्टी से मेघवाल राधेश्याम भी रेस में है। इस सीट पर सबसे ज्यादा उम्मीदवार खड़े हैं जिनकी संख्या 16 है। इस सीट पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी के सामने कांग्रेस से गहलोत सरकार के पूर्व मंत्री उदयलाल आंजना खड़े हुए हैं। ये विधानसभा चुनाव से ही चंद्रभान सिंह आक्या के साथ उनकी अदावत चल रही है। आक्या का टिकट कटने के बाद उन्होंने विधानसभा चुनाव में निर्दलीय रूप से जीत हासिल की थी। इस तरीके से समीकरणों से जोशी की राह है, यानी कि भाजपा के सीपी जोशी की राह है, आसान दिखाई नहीं दे रही है। कहीं ना कहीं इन दोनों ने बैठकर आपसी राजीनामा किया था, लेकिन कसक अभी भी बाकी है। जालोर सिरोही की बात करें तो लुमाराम चौधरी मोदी के नाम से खुद को आम कार्यकर्ता और वैभव गहलोत जो है को बाहरी बताकर चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं वैभव गहलोत पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की योजनाओं के नाम पर यहां से चुनाव लड़ रहे हैं। अशोक गहलोत ने भी यहां से मोर्चा संभाल रखा है, खुद बागडोर संभाल रखी है। यहां पर चौधरी, माली, देवासी वोटर सबसे ज्यादा हैं। वैसे तो ये सीट बैंक भाजपा की सीट है, लेकिन अशोक गहलोत सामाजिक समझौते कर इन्हें साधने में लगे हैं। वैभव गहलोत की पत्नी ने माली वोट साधने के लिए कहा कि इस बार नहीं जिताया तो अगली बार समाज को कोई टिकट नहीं देगा। अगली सीट पाली की बात कर रहे हैं। पाली लोकसभा सीट भाजपा का गढ़ बनी हुई है। यहाँ विधानसभा चुनाव में आठ में से छह सीटों पर भाजपा और दो सीटों पर कांग्रेस जीती थी। पानी, सड़क, प्रदूषण सबसे ज्यादा यहाँ पर अहम मुद्दे हैं, लेकिन इस पर मोदी लहर हावी है। बीजेपी ने 10 साल से सांसद रहे पीपी चौधरी को रिपीट किया है। वहीं पर कांग्रेस ने इस बार नए चेहरे राजस्थान के बाल संरक्षण आयोग की अध्यक्ष रही संगीता बेनीवाल को मैदान में उतारा है। तो ये सीट पर मुकाबला दिलचस्प और कड़ा है, जिसकी हम बातचीत आपको कर रहे हैं। वैसे कहा जाए तो राजस्थान में कम से कम 15 सीटों पर कड़ा मुकाबला है। आपको बताएं, इस सीट पर जो चौधरी हैं वो सोजत, पाली, मारवाड़ जंक्शन, बाली, सुमेरपुर में मजबूत दिखाई दे रहे हैं। तो संगीता बेनीवाल ओसिया, भोपालगढ़ और बिलाड़ा इन जैसे सभी क्षेत्रों में मजबूत दिखाई दे रही है। अब बात कर लेते हैं अजमेर सीट की। यहां जाट बनाम जाट ही मुकाबला हो गया है। भाजपा ने सांसद भागीरथ चौधरी को फिर मौका दिया है। रामचंद्र चौधरी कांग्रेस से प्रत्याशी है, जो कि डेयरी के चेयरमैन है। यहां धर्म हर मुद्दे से बड़ा है, ऐसे में कांग्रेस को मुस्लिम क्षेत्रों में अच्छी खासी बढ़त मिलती है। भाजपा राम मंदिर, धारा 370 हटाने, केंद्र सरकार के पाकिस्तान के खिलाफ रवैये जैसे मुद्दों के कारण इस सीट को सुरक्षित मान रही है। जाटों के अलावा रावत, गुर्जर, ब्राह्मण और मुस्लिम वोटर्स का प्रभाव यहां पर सबसे ज्यादा है, इसलिए इसको कांटे की टक्कर माना जा रहा है। भीलवाड़ा की बात करें तो कांग्रेस ने पहले यहां से गुर्जर समाज के दामोदर गुर्जर को टिकट दिया था, बाद में बदलकर पूर्व विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी को यहां से प्रत्याशी बना दिया। सीपी जोशी जो हैं वो भाजपा से दामोदर अग्रवाल, सीपी जोशी यहां से लड़ रहे हैं तो जोशी के सामने भाजपा के दामोदर अग्रवाल हैं। ये लोकसभा क्षेत्र भी उनमें से हैं जहां भाजपा का प्रत्याशी कोई भी हो, लेकिन चेहरा और मुद्दा मोदी का होता है। इस तरीके से हमने आपको आज के इस वीडियो में आपको बताया कि किस तरीके से पहले चरण और दूसरे चरण में माहौल गर्म है और आने वाले समय में क्या हो सकता है। अगली खबर लेकर फिर आएंगे आपके सामने। हमारा ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक के देख रहे हैं तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। मुकाबला राजस्थान में कांटे की टक्कर है, कड़ा मुकाबला है, देखना पता चलेगा चार जून को। कैमरामैन देवेश के साथ सागर चौधरी।